इतिहास का तीसरा पाठ, ग्रामीण क्षेत्र पर शासन चलाना मतलब गाँव में शासन कैसे चलता था पहले समय में, उसके बारे में। भारत में स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ? ये हुआ था सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। मतलब हम कस, कब की बात कर रहे हैं? सत्रह सौ तिरानवे, सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब ये स्थायी बंदोबस्त क्या था देखो, या इसके मुख्य पहलुओं का वर्णन कीजिए स्थायी बंदोबस्त के। ये शुरू किया था बच्चों कार्नवालिस। कार्नवालिस द्वारा लागू किए गए स्थायी बंदोबस्त में लगान की राशि हमेशा के लिए निश्चित कर दी गई। लगान जो होता था किसानों से लिया जाता था, किसानों को कृषि कार्य जो करते थे उसके बदले सरकार को लगान के रूप में रुपये या अनाज देना होता था। तो कार्नवालिस ने इसको हमेशा के लिए निश्चित कर दिया गया था, तीस या चालीस सालों के लिए लगान की राशि निश्चित कर दी जाती थी, जिसको किसानों को चाहे उपज हो या न हो देना ही पड़ता था, इसलिए इसको स्थायी बंदोबस्त कहा जाता है। उन्नीसवीं सदी में स्थायी बंदोबस्त के स्थान पर कौन सी नई व्यवस्था लागू की गई? उन्नीसवीं सदी में स्थायी बंदोबस्त के स्थान पर दो नई व्यवस्थाएँ लागू की गई। देखो, उत्तर भारत में तो महालवाड़ी व्यवस्था और दक्षिण भारत में रैयतवारी व्यवस्था शुरू की गई। महाल माने होता है बच्चों ग्राम समूह, गाँव का जो समूह होता है उसको महाल कहा जाता था और रैयत कहा जाता था किसान को। अब क्या अंतर था देखो इन दो नई व्यवस्थाओं में और स्थायी बंदोबस्त में। स्थायी बंदोबस्त में तो आपने देखा कि हमेशा के लिए लगान की राशि निश्चित कर दी जाती थी जो किसानों से ली जाती थी, लेकिन इन दो व्यवस्थाओं में महालवाड़ी और रैयतवारी व्यवस्था में समय-समय पर संशोधन की गुंजाइश रखी गई थी। किसान अगर उपज अच्छी होगी तो अधिक लगान देंगे और उपज अच्छी नहीं होगी तो लगान कम देंगे। अंग्रेजों द्वारा भारतीय किसानों को किसकी खेती के लिए बाध्य किया गया? अंग्रेजों ने नील, अफीम और कपास की खेती के लिए भारतीय किसानों को बाध्य किया बच्चों। गेहूँ और धान की जगह उनसे जबरदस्ती अंग्रेज नील, अफीम और कपास की खेती करवाते थे। महालवारी व्यवस्था स्थायी बंदोबस्त के मुकाबले कैसे अलग थी? अभी आपने देखा था कि स्थायी बंदोबस्त के स्थान पर महालवाड़ी और रैयतवारी व्यवस्था चली थी, तो क्या अंतर था महालवाड़ी और स्थायी बंदोबस्त में? पहला अंतर तो यह था बच्चों कि स्थायी बंदोबस्त में भू राजस्व की राशि तीस वर्ष के लिए निश्चित कर दी गई थी, जबकि महालवाड़ी व्यवस्था में एक निश्चित समय बाद भू राजस्व का पुनर्निर्धारण होता था। समय समय पर इसमें बदलाव हो सकता था। किसमें? महालवाड़ी में। और स्थायी बंदोबस्त में हमेशा के लिए तीस वर्ष के लिए निश्चित कर दी गई थी। एक अंतर ये था। दूसरा अंतर था स्थायी बंदोबस्त में जमींदार जो होता था, राजा महाराजा जो होते थे, जमींदार निश्चित किए जाते थे जो भू राजस्व को इकट्ठा करता था, जमा करवाता था। जबकि महालवाड़ी व्यवस्था में ये जिम्मेदारी गांव के मुखिया की होती थी, गांव का ग्राम प्रधान जिसको हम कहते हैं मुखिया आजकल, तो गांव का जो मुखिया होता था वो महालवाड़ी व्यवस्था में भू राजस्व जमा करता था।
राजस्व निर्धारण की नई मुनरो व्यवस्था के कारण पैदा हुई दो समस्याएँ बताइए। देखो, मुनरो व्यवस्था क्या है? रैयतवाड़ी व्यवस्था को ही मुनरो व्यवस्था कहा जाता है। मुनरो की नई भू राजस्व व्यवस्था रैयतवाड़ी कहलाती थी। अब इसमें समस्या क्या थी? अभी आपने देखा था ना महालवाड़ी और रैयतवाड़ी, उसी का नाम मुनरो व्यवस्था भी है बच्चों, ठीक है, जो दक्षिण भारत में शुरू हुई थी। तो इसमें समस्या क्या आ रही थी? राजस्व की मात्रा अधिक होने से किसान नहीं चुका पा रहे थे। जो राजस्व लिया जा रहा था, लगान लिया जा रहा था किसानों से, वो चुका पाना किसानों के बस का नहीं हो रहा था, जिसके कारण वो लोग गाँव छोड़ करके भाग जा रहे थे, परेशान हो गए थे किसान। इतनी निर्धनता उनके ऊपर हो गई थी, उनके लिए कुछ बच ही नहीं रहा था, सारा पैसा लगान के रूप में देना पड़ता था, ठीक है। और दूसरा था, रैयतवारी व्यवस्था में यह माना गया था कि सामान्य किसान भी संपन्न किसान बन जाएंगे, पर ऐसा हो नहीं पाया, इसलिए ज़्यादा राजस्व लिया जा रहा था, लेकिन किसान उसको अदा नहीं कर पा रहे थे और मजबूर होकर के उनको गांव छोड़ना पड़ रहा था। ये समस्या थी इसमें। रैयत मतलब किसान नील की खेती से क्यों कतरा रहे थे? किसान नील की खेती क्यों नहीं करना चाहते थे? जो अंग्रेज उनसे ज़बरदस्ती करवाते थे, किसकी खेती? नील की, कपास की, अफीम की। तो नील की खेती क्यों नहीं करना चाहते थे? क्या समस्या थी उसमें? पहला तो था कि नील की जो जड़ें होती थी बहुत गहरी होती थी, वह मिट्टी की सारी ताकत खींच लेती थी और नील के बाद वहाँ धान की खेती नहीं हो पाती थी। मतलब अगर तुमने जिस खेत में नील बो दिया तो उस खेत की उर्वरा शक्ति सारी समाप्त हो जा रही थी और फसलें उसमें नहीं हो रही थी, इसलिए किसान कतरा रहे थे, नहीं करना चाह रहे थे नील की खेती, लेकिन अंग्रेज ज़बरदस्ती करवा रहे थे। दूसरा कारण था नील की खेती के लिए अधिक मेहनत और समय की आवश्यकता होती थी, बहुत मेहनत लगती थी और समय भी अधिक लगता था। तीसरा था धान की फसल का समय होने के कारण नील की खेती के लिए मजदूर नहीं मिल पा रहे थे, इसलिए किसान नील की खेती करने से कतरा रहे थे। किन परिस्थितियों में बंगाल में नील का उत्पादन धराशायी हो गया? धराशायी हो गया मतलब समाप्त हो गया, नील का उत्पादन नहीं हो पाया बंगाल में। क्या कारण थे उसके? पहला कारण तो था कि किसान अपनी सबसे उपजाऊ जमीन पर धान व गेहूं की फसल उगाना चाहते थे, नील की फसल नहीं। दूसरा कारण था लगान अधिक होने से किसानों के कर्ज बढ़ते जा रहे थे। लोग किसान अभी आपने देखा गांव छोड़ दे रहे थे, इतना उनके ऊपर कर्ज चढ़ गया था कि वो बहुत परेशान हो गए थे। और तीसरा था नील की खेती करने से मना करने पर किसानों को दंडित किया जाता था। अगर किसान नील की खेती करने के लिए मना कर दे तो उनको दंड दिया जाता था। मजबूर होकर किसानों ने इसका विरोध कर दिया और नील की खेती नहीं करने व भू राजस्व न देने के कारण बंगाल में नील का उत्पादन धराशायी हो गया। अब जब किसान ने बिल्कुल बाध्य हो गया, विरोध करना शुरू कर दिया, गांव छोड़ दिया, नील की खेती करने से उसने बिल्कुल मना कर दिया और उसने कहा अगर मेरे से ज़बरदस्ती तुम नील की खेती करवाओगे तो मैं भू राजस्व कहाँ से दूंगा, लगान भी नहीं दे सकता हूँ, जिसके कारण क्या हो गया, वहाँ पर नील का उत्पादन बिल्कुल धराशायी हो गया, समाप्त हो गया, ठीक है।